Hello friends, welcome to Krishna Creation. आज मैं आपके साथ इस ब्लाउज़ का वीडियो शेयर कर रही हूँ और ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, तो आइए हम शुरू करते हैं। तो हम यहाँ पर जो कैप ब्लाउज़ बनाने जा रहे हैं उसके लिए ये मटेरियल मैंने लिया हुआ है। लाइनिंग का कपड़ा आपको चाहिए 80 सेंटीमीटर और यहाँ पर मैंने सिफॉन का फैब्रिक लिया हुआ है ढाई मीटर। तो दो मीटर में तो आपका कैप बनेगा और आधे मीटर में ब्लाउज़। और उसके साथ ही आपको यहाँ पर चाहिए एक लेस। ये लेस आपको चाहिए कम से कम 10 मीटर, क्योंकि हम इसे पूरे कैप में लगाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं लाइनिंग के ऊपर कटिंग करूँगी। तो देखिए यहाँ मैं फ्रंट और बैक दोनों पीस एक साथ निकालूंगी। तो हम यहाँ कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लेते हैं एक साइड से, जिससे हमारा बाकी कपड़ा पूरा बच जाएगा। तो आपको ये कपड़ा किस हिसाब से फोल्ड करना है, जितना आपका चेस्ट हो उसका फोर्थ पार्ट आप लेंगे और उसमें टू इंच ऐड कर लेंगे। तो मैं यहाँ पर थर्टी सिक्स चेस्ट के लिए बना रही हूँ, तो मैंने इसे इलेवन इंच पर फोल्ड कर लिया है। तो बाकी कपड़ा हम यहाँ से काट कर निकाल देंगे। तो देखिए मैंने इसे अब इस तरह से फोल्ड कर लिया। मेरे पास यहाँ फोर फोल्ड कपड़ा है। मुझे फोर्टीन इंच रेडी करना है तो हम फिफ्टीन इंच ले लेंगे। अब इसके बाद आपको शोल्डर का निशान लगाना है। तो यहाँ पर मैंने एट इंच पर निशान लगाया है। आपके जितने भी शोल्डर हों आप उसका हाफ यहाँ पर लेंगे। और इसके साथ ही हम आर्म होल लगाएंगे, तो मैं सेवन इंच पर निशान लगा रही हूँ। अब यहाँ से मैंने एक लाइन ड्रॉ कर दी। अब हम लेंगे चेस्ट के लिए निशान। तो जैसा कि मैंने आपको बताया थर्टी सिक्स चेस्ट है, तो उसका फोर्थ पार्ट लेंगे नाइन इंच और इसमें हम वन पॉइंट फाइव इंच ऐड कर देंगे। ये हम फ्यूचर के हिसाब से रखते हैं, कभी आपको ब्लाउज़ लूज़ करना हो उसके लिए हम यहाँ ये एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हैं। अब यही निशान मैं नीचे मिला देती हूँ। अब साइड के दोनों निशानों को हम मिला देंगे। इसके बाद अब मैं यहाँ आर्म होल के लिए निशान लगाऊंगी। तो थ्री इंच पर एक निशान लगाया मैंने और ऊपर हाफ इंच पर। अब यहाँ आपको फ्रेंच कर्व से शेप देनी है आर्म होल की। तो देखिए इस तरह से हम फ्रंट और बैक के पीस में शेप लगा लेंगे। अब इसका आपको लेना है नेक। तो यहाँ जितना आप नेक शोल्डर पर पहन सकते हैं उस हिसाब से आप नेक लेंगे। यहाँ मैं बोट नेक बना रही हूँ, तो फाइव इंच मैंने इसकी विड्थ ली है। आप अपने हिसाब से यहाँ नेक ड्रॉ कर लें। और गहराई मैंने ली है यहाँ पर फोर इंच और इसमें हम बोट नेक ड्रॉ कर देंगे। मैं एक बार फिर से आपको बता रही हूँ कि नेक आपको अपने हिसाब से लेना है, जितना भी आप बोट नेक में लेते हों। और इसके बाद शोल्डर के लिए हल्का सा हम निशान लगा देंगे इस तरह से। तो इस तरह फ्रंट और बैक दोनों पीस हमारे एक साथ हैं, तो हम इसकी अब कटिंग कर लेंगे।
तो देखिए, अभी आपको सिर्फ बैक पीस के आर्म होल पर कटिंग करनी है। अब इसके साथ ही हम बैक का पीस हटा देंगे और फ्रंट पीस में आर्म होल की शेप लगा लेंगे। अब मेरे फ्रंट और बैक के पीस कट हो गए हैं। अब हम इस पर मार्किंग कर लेते हैं। डार्ट के लिए हम फ्रंट की साइड से 3.6 पर एक निशान लेंगे और नीचे से 5 इंच पर एक निशान ले लेते हैं, क्योंकि हमने 15 इंच लंबाई ली थी इसकी। आपको यहाँ ध्यान रखना है कि फ्रंट के पीस में आपको 1.5 इंच की डार्ट लगानी है, देखिए इस तरह से, और बैक के पीस में आपको सिर्फ 1 इंच की डार्ट लगानी है। तो हम यहाँ पर निशान ले लेंगे। अब इसके बाद जो मेरा फैब्रिक है सिफोन का, उसमें से हम पहले फ्रंट और बैक के पीस कट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर चूंकि ये कपड़ा बहुत मूवेबल होता है तो मैंने यहाँ पिनअप कर लिया है और इसे कट कर लिया है। तो देखिए फ्रंट और बैक के पीस कट करने के बाद अब मेरे पास ये दो मीटर कपड़ा बचा हुआ है। अब इसमें से हम निकालेंगे कैप। तो यहाँ पर मैं आपको पेपर पर पहले बताऊंगी क्योंकि ये कैप थोड़ा अलग टाइप से कट होगा। देखिए इस तरह से आपको फोर फोल्ड करना है। यहाँ पर मैं फुल अम्ब्रेला कैप बनाऊंगी। तो देखिए आपको इसकी लंबाई और चौड़ाई लेनी है ट्वेंटी बाय ट्वेंटी और इस तरह से यहाँ पर हम शेप लगाएंगे। जैसा कि हम फुल अम्ब्रेला स्कर्ट बनाते हैं उसी तरीके से आपको यहाँ पर शेप लेनी है। अब यहाँ पर आपको नेक ड्रॉ करना है। तो जो लाइनिंग के कपड़े में से नेक हमने कट किया था सेम वही नाप आपको यहाँ पर रखना है। तो फाइव बाई फोर का हम यहाँ पर भी निशान लगा लेंगे। तो एक स्लीव्स की साइड से हमें पूरी लेंथ लेनी है और एक साइड से हमें कम रखनी है लेंथ, जिस तरह से हमने इसका पिक देखा था। तो देखिए मैंने यहाँ पर पेपर को खोल लिया है और नेक हमारा सेम कट होगा। अब हमें इसकी लेंथ पर ध्यान देना है और जो आपने नेक कट किया है उसके बाद हम एट इंच लेंगे यहाँ पर। अब इसे आपको इस तरह से मिला देना है। तो एक साइड हमारा हो जाएगा टोटल थर्टीन इंच और एक साइड तो ट्वेंटी इंच है ही। तो मैं यहाँ पर इसी तरह से आपको कपड़े पर कट करके बताती हूँ। तो मैंने डबल फोल्ड किया है कि इसका जो लेंथ है वो आ गई है ट्वेंटी इंच। अब हम इसे ट्वेंटी इंच पर यहाँ निशान लगाएंगे और यहाँ से इसे फोल्ड कर लेंगे। तो हमारा ट्वेंटी बाई ट्वेंटी का फोर फोल्ड कपड़ा हो जाएगा। तो जो लाइनिंग के कपड़े में से नेक का पीस कट हुआ था उसी को हम यहाँ पर रखेंगे, जिससे हमारा सेम नेक कट होगा और यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। इस तरह से अभी मैंने नेक पर ड्रॉ कर लिया है। तो इस तरह से हम यहाँ पर नेक को कट कर लेंगे और नेक कट करने के बाद मैं यहाँ पिनअप कर लेती हूँ। तो देखिए दोनों शोल्डर आपको अलग-अलग पिनअप करने हैं और यहाँ बीच में से भी मैं एक पिन लगा लेती हूँ क्योंकि ये सिफॉन का कपड़ा है।
अब मैंने जैसा आपको पेपर पर बताया था उसी तरह से हम निशान लगाएंगे इसकी नीचे की गोलाई का। तो नेक कट करने के बाद एक साइड हम लेंगे एट इंच और एक साइड हम लेंगे फिफ्टीन इंच। तो अब हम जो फिफ्टीन इंच वाला निशान है यहाँ कॉर्नर पर, वहाँ से नीचे तक एक कर्व ड्रॉ कर देंगे और उसके बाद जो एट इंच का मैंने निशान लगाया था, देखिए वही निशान मैं पीछे की साइड ले लेती हूँ। तो जो गैप है वो आप देख सकते हैं इस तरह से आएगा। अब आपको इसे उठाना है और सिर्फ ऊपर वाली जो दो लेयर है उस पर आपको कट करना है। और इसे अब मैं उठाऊंगी और जो दूसरी साइड का मेरा निशान था एट इंच का, वहाँ पर इसे जमा कर रख दूंगी। तो इससे क्या होगा कि मेरा जो नीचे का कर्व है वो बिल्कुल एक सा आएगा दोनों साइड का। अब हम इसे कट कर लेंगे। तो इस तरह से कट करने से क्या होगा कि आपका जो इतना कपड़ा है ये यहाँ पर एक्स्ट्रा बच गया और इसे भी हम बिल्कुल सीधा कर लेते हैं। तो देखिए जो ये कैप कट हुआ है इसे मैं आपको अब खोल कर दिखा देती हूँ और आप इसे साइड से और नीचे से बिल्कुल पिनअप कर लें, क्योंकि हम इसी कपड़े को रखकर एक कैप और कट करेंगे। जो बचा हुआ कपड़ा है उसे वापस से डबल फोल्ड करके इस तरह से बिछा लेंगे और इसके ऊपर जो मैंने कैप कट किया था उसे भी मैं बिछा लूँगी। तो आप बिल्कुल शोल्डर से शोल्डर मिलाकर रखिए और इसे पूरा बिछा लीजिए। अब हम सेम यही कैप एक और कट कर लेंगे। तो देखिए अगर आप चाहें तो दोनों कैप एक साथ भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो एक कैप पिनअप है उसमें से मैं लेयर निकालूंगी, क्योंकि पिनअप है तो मुझे इजी पड़ेगा, और इसे मैं एक साइड उठाकर रख देती हूँ। अब जो पिनअप वाला था इसमें से आपको निकालनी है लेयर। तो देखिए एक साइड आपका 15 इंच है और एक साइड आपका है 8 इंच। मुझे यहाँ पर सिर्फ तीन लेयर निकालनी है, तो हम यहाँ पर निशान लगा लेते हैं। देखिए यहाँ पर हम फोर, एट और ट्वेल्व तीन निशान लगा लेंगे और इसके दूसरी साइड मैं टू टू इंच का निशान लगा लेती हूँ। और यहाँ जो इसका सेंटर है, देखिए आपको एक निशान दिख रहा है सेंटर में, यहाँ पर भी मैं फोर फोर इंच का निशान लगा लेती हूँ, जिससे मुझे लेयर काटने में आसानी रहेगी। अब ये जो तीन निशान आपके पास आए हैं, इन तीनों को आपको मिलाना है। तो मैं यहाँ पर फ्री हैंड से ही ड्रॉ कर लेती हूँ, क्योंकि अगर हम इंची टेप से नाप कर निशान लगाएंगे तो उसमें बहुत टाइम जाएगा। तो सिंपल आपको इस तरह से देखते जाना है और चौक से निशान लगाते जाना है। अब नीचे का जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे मैं काट के अलग निकाल देती हूँ और बिल्कुल जो चौक के निशान है वहाँ से हम कट कर लेंगे अपनी तीनों लेयर।
तो इस तरह से तीनों लेयर यहाँ कट हो गई हैं। अब आपको इसका जो सेंटर का निशान है उस पर भी आप एक चौक से निशान लगा लें। तो देखिए शोल्डर पर भी हम तीनों लेयर पर एक कट लगा लेते हैं, जिससे जब हम इसे ब्लाउज में अटैच करेंगे तो हमें इजी रहेगा। और देखिए ये तीनों लेयर पर मैंने लिख दिया है वन टू थ्री। अब हम इसे एक साइड रख देंगे। तो इस तरह से ये ब्लाउज़ की कटिंग हो गई है। इसका एक फुल कैप है और एक लेयर है और ब्लाउज़ है। अब इसे हम सिलाई करेंगे। तो देखिए जो ब्लाउज है उसे तो हम क्या करेंगे, एक दूसरे के ऊपर अपोजिट रखेंगे और शोल्डर और नेक पर सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ सिलाई लगाने के बाद अब हम इसका नेक भी कट कर लेंगे। अब अंदर हल्के हल्के आप कट लगाइए और कट लगाने के बाद हम इसे पूरा पलट लेंगे। पूरा पलटने के बाद अब आप चाहें तो यहाँ पर प्रेस कर लें या एक सिलाई लगाकर इसे शेप दे दें और चारों तरफ से इसे अटैच कर लें। तो मैंने यहाँ पर फ्रंट और बैक के पीस इस तरह से तैयार कर लिए हैं। अब आपको यहाँ पर टक्स लगानी है। तो फ्रंट में हम डेढ़ इंच की और बैक में एक इंच की टक्स लगा लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने फ्रंट में डेढ़ इंच की और बैक में एक एक इंच की टक्स लगा ली है। अब इसके आपको शोल्डर जॉइंट करने हैं। तो यहाँ पर शोल्डर जॉइंट करने के बाद ये इस तरह से आया है। अब इसके ऊपर हम कैप लगाएंगे तो इसे मैं एक साइड रख दूंगी और कैप तैयार करूंगी। तो यहाँ पर जो ये फुल कैप है इसके ऊपर आपको लेयर लगानी है। तो हम यहाँ ये लेयर तैयार करेंगे। तो देखिए जैसा कि आपने पिक देखा था, इन तीनों लेयर में नीचे हमें लेस लगानी है। उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले सीधा हम लेयर को रखेंगे और इसे ऊपर की साइड सिंगल फोल्ड करेंगे। तो देखिए मैंने इसे ऊपर की साइड फोल्ड किया है। अब इसके ऊपर मैं इस लेस को इस तरह से लगाऊंगी कि जो फोल्डेड कपड़ा है वो छुप जाए। और देखिए यहाँ पर मेरी बाकी की जो लेस है वो नीचे की साइड लटक जाएगी, क्योंकि यहाँ पर जो लेस मैंने ली है वो कर्व नहीं हो रही है। अगर आपके पास इस टाइप की लेस है जो कर्व हो रही है तो आप पूरी इस लेस को अपनी लेयर के ऊपर इस तरह से लगा सकते हैं और गोलाई में पूरी ये सिल जाएगी। लेकिन चूंकि मेरी लेस कर्व नहीं हो रही है तो मैं इसे नीचे की साइड लटकाते हुए सिलूंगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने तीनों लेयर इसी तरह से तैयार कर ली हैं और इसके साथ ही जो हमारा कैप था उसका बॉटम भी मैंने इसी तरह तैयार कर लिया है। तो देखिए यहाँ पर आपको आधी लेस इस तरह से लटकती हुई दिखेगी और मैंने यहाँ पर मिरर वर्क की लेस ली है। आप चाहें तो दूसरी कोई हल्की लेस लें, क्योंकि मिरर की वजह से यहाँ पर वेट काफ़ी हो जाता है इसमें, क्योंकि पूरी 10 मीटर लेस इस कैप में लग जाती है। तो अब हम इन लेयर को इस कैप में अटैच करेंगे। तो जो साइड में आपको देखिए छोटे-छोटे शोल्डर वाले कट के पॉइंट दिख रहे हैं, और सेम कट हमने अपने लेयर पर भी लिए थे। तो देखिए जो फर्स्ट लेयर है इसे हम अंदर की साइड से लगाएंगे और ऊपर की साइड फोल्ड करेंगे। तो देखिए शोल्डर से शोल्डर का पॉइंट हम मिलाकर इसे पिनअप करेंगे और उसके बाद इसे पूरे में आपको सिलाई लगाना है। तो ये फर्स्ट नंबर की जो लेयर है उसे हम अंदर की साइड से लगाएंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने इसे सिलाई कर दिया है। अब आप हल्के हल्के दो तीन कट लगा लें और उसके बाद इस पूरी लेयर को फ्रंट की साइड में ले लें। ये जो बाहर की साइड आएगी उसके बाद आप नेक पर एक सिलाई लगा लें तो ये पूरी अच्छे से जम जाएगी। तो यहाँ पर फर्स्ट नंबर की लेयर हमारी लग गई है। अब हम इसके नीचे दूसरे और तीसरे नंबर की लेयर लगाएंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर चौक से ड्रॉ कर लेंगे, क्योंकि इस पूरे जो फुल अम्ब्रेला ये कैप है उसमें आपको लेयर लगाने में थोड़ी प्रॉब्लम आएगी। तो आपको लेयर यहाँ इस तरह लगानी है कि जो लेस है उसके नीचे दूसरे नंबर की लेयर का जोड़ आए, जिससे ये लेयर दिखेगी नहीं। तो आप इसी तरह से यहाँ चौक से ड्रॉ कर लें। तो देखिए यहाँ पर जो पहले नंबर की लेयर है उसके नीचे इस तरह से आप देखते जाएं और चौक से निशान लगा लें। मतलब हमारी दूसरे नंबर की जो लेयर लगेगी उसका जोड़ पहले नंबर की जो लेयर है उसके नीचे आएगा। और सेम आप चाहें तो दूसरे नंबर की लेयर लगाने के बाद तीसरे नंबर की लेयर का निशान लगा लें। और यहाँ पर जो निशान लगाते हैं वो पीछे की साइड भी हल्के हल्के छप जाते हैं, तो हम पीछे भी इसे ड्रॉ कर लेंगे। तो अब आपको दूसरे और तीसरे नंबर की लेयर यहाँ पर अटैच करनी है। और हम इसे लगाएंगे कैसे, आपकी जो लेयर है उसे आपको अंदर की साइड एक बार फोल्ड करना है और इस तरह से लगाते हुए ऊपर से सिलाई लगा देनी है। तो देखिए यहाँ पर मैं दोनों लेयर लगा चुकी हूँ और आप देख सकते हैं कि मैंने लेयर का जो ऊपर का हिस्सा है उसे सिंगल फोल्ड करके ऊपर से सिलाई लगा दी है। तो ये दूसरे और तीसरे नंबर की लेयर लग गई है और नीचे हमने लेस लगा ही चुके थे। और यहाँ पर कंधे पर जो मैंने कट लगाया था उसकी वजह से इसका शोल्डर का पॉइंट भी हमें इजीली दिख जाता है। और इस ब्लाउज़ की पूरी कारीगरी सिर्फ इस कैप को तैयार करने में है। अंदर की साइड तो आप चाहें प्रिंसेस कट ब्लाउज़ बनाएं या सिंपल ब्लाउज़ बनाएं, कुछ भी चलेगा। तो यहाँ मैंने ये कैप तैयार कर लिया है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, आप चाहें तो ब्लाउज को अलग से तैयार कर लें और कैप को अलग से पहनें। और उसके लिए आप यहाँ पर शोल्डर पर कुछ भी चिट बटन या कुछ ऐसा लगा लें कि ये ब्लाउज़ और कैप दोनों नेक पर से सेट रहें, और या फिर आप इस ब्लाउज़ के साथ इस कैप को अटैच कर लें। तो मैं यहाँ पर ब्लाउज़ के साथ कैप को अटैच करके आपको बता रही हूँ। तो देखिए ब्लाउज को इस तरह से बिछाया और इसके ऊपर हम अपने फुल अम्ब्रेला कैप को भी पूरा बिछा लेते हैं।
और यहाँ आप अपने हिसाब से जिस भी हैंड पर बड़ा साइड लेना चाहें उस हिसाब से इसे सेट कर लें और शोल्डर पर कैप का शोल्डर पॉइंट अटैच करके पिन अप कर लें। और उसके बाद आपको एक सिलाई लगाकर इन दोनों को अटैच कर देना है। और अगर आपके पास लेस एक्स्ट्रा हो तो आप चाहें तो यहाँ नेक पर भी एक लेस लगा सकते हैं। तो इस तरह से मैं इसका नेक कंप्लीट कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने नेक पर सिलाई लगा ली है। देखिए फ्रंट और बैक के भी मैंने निशान लगा लिए थे और शोल्डर के भी निशान हमारे पास थे। अब आपको इसमें ब्लाउज़ रेडी करना है। तो सिंपल जो ब्लाउज के नीचे का बॉटम है वहाँ पर हम एक पट्टी लगाएंगे और इसमें फिटिंग की सिलाई देंगे और साइड से हमें इसमें चेन अटैच करनी है। तो देखिए यहाँ पर मैंने पट्टी लगा ली है, फिटिंग भी इसकी लगा ली है और एक साइड जहाँ चेन लगानी है वहाँ पर मैंने सिर्फ दो इंच का सिला है। अब इसके बाद चूँकि ये ब्लाउज़ अंदर की साइड ही रहेगा तो इसमें हम चेन सीधी साइड से भी डायरेक्ट लगा लेंगे। तो जितना आपका मार्जिन है उस हिसाब से आप चौक का निशान लगा लें और यहाँ चेन लगा लें। तो इस तरह से चेन को रखिए और फ्रंट की साइड से ही हम एक साइड से सिलाई लगाएंगे, ऊपर की साइड इसे पक्का करेंगे और वापस दूसरी साइड आके इसे अटैच कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर मैं चेन लगा चुकी हूँ। ये देखिए अंदर की साइड इस तरह से मैंने यहाँ इसे पक्का कर दिया है। और अब जो एक्स्ट्रा चेन है उसे मैं यहाँ से कट कर दूँगी और नीचे जो मैंने एक्स्ट्रा पट्टी लगाई थी उसके अंदर इसे फोल्ड कर दूँगी और पूरी सिलाई कर दूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैं पूरी सिलाई कर चुकी हूँ और ये चेन भी मेरी अटैच हो गई है और इस तरह से ये केप ब्लाउज़ रेडी हो गया है। इसमें आपको थोड़ी सी मेहनत तो लगेगी, लेकिन इसका लुक इतना ज़बरदस्त है कि आप इसे साड़ी पर या लहंगे पर क्रॉप टॉप की तरह भी पहन सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए और आप इस ब्लाउज़ को ट्राई करें तो मुझे इस नंबर पर आप पिक भेज सकते हैं, मैं उसे अपने यूट्यूब स्टोरी और कम्युनिटी में शेयर करूंगी। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं इसी तरह के नए डिज़ाइन के वीडियो आपके साथ शेयर करती रहूँगी। इसी के साथ thanks for watching this video.